गाइस, अप्रैल का महीना चल रहा है और इस माह में एक से बढ़कर एक शानदार कंपनियों के धमाकेदार डिविडेंड, बोनस और split की खबरें लगातार निकलकर सामने आ रही हैं और हम अपने वीडियो के माध्यम से उन सबके बारे में आपको बताते भी रह रहे हैं ताकि कमाई का कोई मौका छूट ना पाए। जहां हाथ लगे वहां कमाने का प्रयास जरूर कीजिए। इस वीडियो में हम लोग Saregama लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे। यह एक म्यूजिक बनाने वाली कंपनी है और इसने भी स्टॉक split करने की बात कही है। तो आइए देखते हैं क्या है इसका एक्स डेट और उसके पहले क्या हमें इसमें कोई जुगाड़ लग सकता है या नहीं। हर एक चीज़ इस वीडियो में एकदम आसान भाषा में बताऊंगा, बस आप लास्ट तक बने रहिए। देखिए दोस्तों, Saregama लिमिटेड जो कंपनी है यह ओल्डेस्ट, भारत की सबसे पुरानी, लगभग उन्नीस सौ दो ईस्वी में इसकी स्थापना हुआ था और भारत की सबसे पुरानी म्यूजिक कंपनी है, एल्बम और गाना बनाने का काम करती है। अब समझेंगे इसका मार्केट कैप है नौ हज़ार पाँच सौ पचपन करोड़ रुपया, यानी कि एक मिड कैप कंपनी इसको कह सकते हैं। देखिए, जो कंपनियां बीस हज़ार करोड़ से ऊपर की कंपनी होती है उसको लार्ज कैप कंपनी कहते हैं। पाँच हज़ार से बीस हज़ार करोड़ के अंदर में आने वाला मार्केट कैप वाली कंपनी को मिड कैप कंपनी कहा जाता है। समझेंगे इस कंपनी का अभी शेयर प्राइस है, आज के दिन का शेयर प्राइस है चार हज़ार आठ सौ ग्यारह रुपया। चार हज़ार आठ सौ ग्यारह रुपया आज के दिन का शेयर प्राइस है। आज उन्नीस अप्रैल है और जब आप दो साल पहले चले जाएंगे अप्रैल दो हज़ार बीस में, तो उस समय इस कंपनी का शेयर प्राइस सिर्फ दो अढ़ाई सौ रुपये के आसपास हुआ करता था। सोचिए कि दो साल में ही अढ़ाई सौ से इसने लगभग पाँच हज़ार तक का क्या शानदार सफ़र किया है। असली तेजी तो इसमें मई दो हज़ार बीस के बाद आना शुरू हुआ। मई दो हज़ार बीस के बाद ये स्टॉक एकदम रॉकेट की रफ्तार से ऊपर की तरफ भागा है, अपने शेयर होल्डर्स को दमदार कमाई कराया है पिछले दो साल में इसने। हालांकि पिछले कुछ दिनों से स्टॉक में हल्का गिरावट देखा जा रहा है, लेकिन ये मामूली गिरावट है, कंपनी का बाकी फंडामेंटल ठीक है। अगर रिटर्न के बारे में थोड़ा सा बता दूं, साल भर में कुछ ज़्यादा नहीं एक सौ सत्तर परसेंट कमाई कराया है और पाँच साल का रिटर्न देखेंगे तो एक हज़ार आठ सौ नब्बे परसेंट का शानदार कमाई इसने कराया है। अब यहाँ समझिए, इसने हाई लगाया है पाँच हज़ार पाँच सौ पाँच रुपये का, अर्थात इसका जो शेयर प्राइस अभी चार हज़ार आठ सौ ग्यारह रुपया है। एक समय था जब इसने पाँच हज़ार पाँच सौ तक को टच कर लिया था और इसी साल जनवरी में ही इसने अपना हाई बनाया था। अब हम लोग आते हैं उस मेन अपडेट के ऊपर जिसके बारे में मैंने आपको बताया, जिसके लिए आप यह वीडियो देख रहे हैं। समझिए, कंपनी ने, यानी कि यह जो Saregama लिमिटेड कंपनी है, इसके डायरेक्टर्स ने अनाउंसमेंट किया था चौबीस फरवरी को कि यह स्टॉक split करने जा रही है। कंपनियां स्टॉक को split तभी करती हैं जब उसके शेयर का प्राइस काफ़ी अधिक बढ़ जाता है। इसके पीछे कारण यह होता है कि शेयर का प्राइस अधिक होने से हर एक कोई उसको खरीद नहीं सकता है, इसीलिए कंपनी उसको स्टॉक split कर देती है और स्टॉक split करने से यह होता है कि शेयर का प्राइस कम हो जाता है। तो यहाँ जो कंपनी स्टॉक split, split करने जा रही है वो करेगी वन इस टू टेन के रेशियो में, यानी कि शेयर का प्राइस वन टेंथ हो जाएगा। और इसके लिए एक्स डेट रखा गया है छब्बीस अप्रैल, यानी कि आज ही के दिन, अगले मंगलवार के दिन यह एक्स, आ, इसका जो एक्स डेट है उस दिन स्टॉक split हो जाएगा। अब समझेंगे अभी जो इसका फेस वैल्यू है आज के दिन, मतलब वर्तमान में जो इसका फेस, फेस वैल्यू चल रहा है वो है दस रुपया। और जब कंपनी का स्टॉक split हो जाएगा तो उस उसके बाद इसका जो नया फेस वैल्यू होगा वो हो जाएगा एक रुपया, क्योंकि जिस रेशियो में कंपनियां स्टॉक split करती है फेस वैल्यू और शेयर प्राइस उसी के हिसाब से बढ़ जाता है। तो फेस वैल्यू जब दस रुपया है, इसका वन टेंथ करेंगे तो फेस वैल्यू एक रुपया हो जाएगा। अब आपको आसान भाषा में बताते हैं कि शेयर प्राइस कैसे एडजस्टमेंट होता है स्टॉक split होने के बाद। समझिए, अभी शेयर प्राइस है चार हज़ार आठ सौ ग्यारह रुपया। अब जब कंपनी छब्बीस चार को अपना स्टॉक split कर देगी वन टू टेन के रेशियो में, उसके बाद इसकी एक शेयर का प्राइस हो जाएगा चार चार हज़ार आठ सौ ग्यारह में टेन से डिवाइड कर दीजिए, क्योंकि वन इज टू टेन के रेशियो में ही ये स्टॉक स्प्लिट करने जा रही है। तो जब चार हज़ार आठ सौ ग्यारह में टेन से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा चार सौ इक्यासी रुपये एक पैसा, यानी कि तब एक शेयर का प्राइस हो जाएगा चार सौ इक्यासी रुपया। एक शेयर का जो प्राइस का एडजस्टमेंट होगा वो इसी रुपया पर होगा। लेकिन हो सकता है कि जब छब्बीस चार को या सत्ताईस चार को आप अपने पोर्टफोलियो में देखेंगे इस शेयर का प्राइस, तो इससे थोड़ा अधिक या थोड़ा कम देखने को मिले, लेकिन एडजस्टमेंट जो होगा शेयर का, एक शेयर का, वो इसी प्राइस पर होगा चार सौ इक्यासी रुपया। होता क्या है कि शेयर का जो प्राइस होता है वो प्रतिदिन के डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से मार्केट खुलने के साथ ओपन होता है और मार्केट खुलने के साथ बंद होता है। तो हो सकता है दो चार रुपये ऊपर या नीचे हो जाए, लेकिन मेन यही रहेगा। तो यह तो आप समझ गए कि स्टॉक स्प्लिट होने के बाद शेयर प्राइस का एडजस्टमेंट कैसे होता है, तथा मैंने यह भी बता दिया कि कंपनियां स्टॉक स्प्लिट करती क्यों हैं। अब यह भी जान लीजिए कि स्टॉक स्प्लिट का सबसे ज़्यादा फायदा किससे होता है, शेयर होल्डर्स को या कंपनी को। आसान भाषा में इसका जवाब है कि इसका सबसे ज़्यादा फायदा कंपनी को होता है, क्योंकि कंपनी की लिक्विडिटी बढ़ जाती है, कंपनी का आ, इसमें पार्टिसिपेंट्स बढ़ जाता है, लेकिन जो शेयर होल्डर्स होते हैं उनके शेयर्स की प्राइस कम हो जाती है, तो एक प्रकार से कहें तो शेयर होल्डर्स को तो नुकसान ही होता है। उम्मीद करता हूँ स्टॉक स्प्लिट से संबंधित यह जो अपडेट था आपको पसंद आया होगा, कुछ सीखने और जानने को मिला होगा। फिर भी अगर मन में कोई नया कन्फ्यूजन है, कुछ आप नया जानना चाहते हैं तो उस comment में जरूर पूछिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।